तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं लॉ की, और लॉ की बात कर रहे हैं, एनएलयूज पे हम डिस्कशन कर रहे हैं। और इन बातों को करते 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 इस वीडियो में हम पहुंच गए हैं हरियाणा। जी हाँ, हरियाणा का नाम तो सुना ही होगा, जहां पे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा निकल के आया था सामने। हाँ भाई, आज हम जो बात करने वाले हैं वो एनएलयू हरियाणा या सोनीपत में एस्टैब्लिश्ड ये कैंपस है और एकमात्र यूनिवर्सिटी लॉ के लिए ये होने वाली है। Doctor B R Ambedkar National Law University का नाम है। हालांकि ये जो एनएलयू है इसका नाम डॉक्टर बी आर अम्बेडकर पे दो हज़ार चौदह में पड़ा था और एस्टैब्लिशमेंट दो हज़ार बारह का है इस यूनिवर्सिटी का, जो कि राजीव गांधी एजुकेशनल सोसाइटी या सिटी के तौर पर एस्टैब्लिश्ड हुआ था। फिर उन्होंने एस्टैब्लिश करा, फिर नाम बाद में दो हज़ार चौदह में एस्टैब्लिश्ड हुआ, चेंज हो गया। और अभी फ़िलहाल स्टेट में पूरे हरियाणा में क्या है कि लॉ के लिए एक ही यूनिवर्सिटी है जो लॉ के कोर्सेज कंडक्ट कराती है। सो ऑब्वियसली बात है कि इसका तो प्रभाव बढ़ने ही वाला, जितने भी हरियाणा या उसके आसपास के बच्चे हैं या जो चाह रहे हैं वहाँ एडमिशन लेना, तो एनएलयू हरियाणा या फिर सोनीपत जिसको बोल सकते हैं, उस पर फोकस करते हैं बच्चे। हाँ, ये एक इंस्टीट्यूशन गवर्नमेंट बॉडी का है, लेकिन प्राइवेट और ऑप्शंस क्या क्या हो सकते हैं वो अगर अपनी प्रोफाइल पे जाना चाहते हैं तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जिसको फिल करना नहीं भूलना है ताकि आपको अपनी प्रोफाइल पे बेस्ट जानने का मौका मिल पाए। तो चलिए स्टार्ट कर लेंगे doctor B R Ambedkar National Law University, जो कि सोनीपत हरियाणा में स्टैब्लिश्ड है और दो हज़ार बारह में इसका स्टैब्लिशमेंट हुआ था। याद रखिए, इसको Rajiv Gandhi educational city society जो है वहाँ की, वो फाउंड कर रही थी, उसको स्टैब्लिश करा। फिर दो हज़ार चौदह में नाम इनका परिवर्तित कर दिया गया। ये सारी चीज़ें हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। The only law university in Haryana, ये इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखना है अगर इसके आसपास आप देख रहे हैं लॉ से रिलेटेड कोई इंस्टीट्यूशंस। तो यहाँ पे बहुत सारे कंस्ट्रक्शंस अभी चल रहे हैं ताकि इसको और अच्छा काम किया जा सके। और इस यूनिवर्सिटी का एम क्या है कि अच्छे प्रोफेशनल्स लॉ फील्ड के निकालना, ताकि हाँ भारत में अच्छाई बढ़ाई जा सके। ऑब्वियसली बात है, लॉ से रिलेटेड जितनी कोर्सेज हैं या केसेस हैं उनका निपटान हो और बहुत सारी ऐसी चीज़ें, ताकि टू do के लिए लाइफ में लोगों की भलाई का काम करने का इनका काम है। हाईलाइट्स में हम जाएँ तो दो हज़ार बारह इसका नाम एनएलयू हरियाणा है। सत्तानवे एन आई आर एफ की रैंकिंग है, जो कि ख़राब नहीं है भाई, बहुत अच्छी रैंकिंग। हंड्रेड हंड्रेड अगर रैंकिंग है तो कहीं से ख़राब है क्या? मुझे ऐसा लगता तो नहीं है। ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा के अंदर ये आती है, अप्रूव्ड इनके द्वारा की गई है। और साथ ही साथ यहाँ पर फुल टाइम के ऑनलाइन कोर्सेज भी अभी कुछ स्टार्ट किए गए थे अभी कोरोना काल से, है ना। बाकी तो फुल टाइम ये कोर्सेज ही प्रोवाइड करा रहे हैं। कोर्सेज फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो अभी ज़्यादा कोर्सेज नहीं है, दो ही कोर्स ये कंडक्ट करा रहे हैं अभी। तो उनकी फ़ीस एक लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये एक साल की फ़ीस है, यानी लगभग आप मान के चलें कि आप छः साढ़े छः लाख रुपए आपके इस पूरे कोर्स के, पाँच साल के कोर्स के होने वाले हैं।
तो वो इम्पोर्टेंट चीज़ है। दूसरी चीज़ ऐसी है कि प्लेसमेंट के रिकॉर्ड्स भी बहुत अच्छे नहीं हैं। पाँच छः lakh on an average placement बच्चों को बताया, बहुत ज़्यादा परसेंटेज ऑफ प्लेसमेंट की बात करें तो भी तीस परसेंट का है इनका रिकॉर्ड। और साइट जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है एन एल यू हरियाणा वाली dot A C dot I N, उस पर भी बहुत ज़्यादा इनके रिकॉर्ड्स वगैरह स्टैट्स वगैरह जो है वो मेंशन नहीं है। तो एक बार जाने से पहले आप चाह अगर इसको टारगेट कर रहे हैं तो वहाँ के जो जितने भी बच्चे हैं कुछ अगर परिचित हों तो उनसे ज़रूर चर्चा कर लें। प्लेसमेंट के अलावा यहाँ पे स्कॉलरशिप्स की बात करें तो वो एक दो प्रोवाइड ज़रूर करी जाती हैं, नीड बेस्ड मेरिट बेस्ड, तो एक बार उसकी जानकारी भी प्रॉपर ले लें क्योंकि ऑप्शंस और भी हो सकते हैं आपके पास। ये सारी चीज़ें इसलिए इंपॉर्टेंट है, जैसे इनने बताया है कि इनके टॉप रिक्रूटर्स में H C L, T C S, C T S, Reliance वगैरह, ये इनके रिक्रूटर्स ज़्यादा हैं बजाय किसके, हाँ लॉ फर्म्स के, क्योंकि बच्चे प्रेफर लॉ फर्म्स को करते हैं। तो यहाँ अभी तक इनके कोलैबोरेशंस वगैरह उतने हो नहीं पाए हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी में हम देखें तो मूट कोर्ट की फैसिलिटी अवेलेबल है ही, बिना उसके तो लॉ हो भी नहीं पाएगा, ऑब्वियसली बात है। फिर हम चाहे लाइब्रेरी की बात करें जहाँ से आपको रिसोर्सेस जनरेट होंगे, यार नहीं तो कैसे काम चलेगा, हमें लॉ करना है और रिसोर्सेज नहीं मिल रहे, है ना। बाकी तो सारी चीज़ें हॉस्टल हो गई, जिम्नेशियम, मेडिकल फैसिलिटी, ये बेसिक फैसिलिटीज़ है, बल्कि इनको यूटिलिटीज़ कहना चाहिए क्योंकि इनके बिना किसी व्यक्ति का ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं हो सकता। एक इंस्टीट्यूशन जो हम बोल रहे क्लेम करते हैं तो वो चीज़ें तो एज अ फैसिलिटी मुझे नहीं लगता लिखनी चाहिए इनको। ये सारी चीज़ें जो अवेलेबिलिटी है, बहुत बड़ा कैंपस इनका है नहीं। और ये सारे पैरामीटर्स जो हैं वो हम किसकी डिस्कस कर रहे थे, ये हरियाणा के कैंपस या जो सोनीपत कैंपस है एन एल यू हरियाणा, इसको बोल सकते हैं, और एकमात्र कैंपस है लॉ से रिलेटेड। तो इसमें अभी और भी ज़रूरी है फ्यूचर में इसको इन्वेस्ट करना और साथ ही साथ इसके इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना या इसके नाम को शुमार करना, क्योंकि अभी तो बहुत दूर है नाम शुमार होना। और बच्चे अगर टारगेट कर रहे हैं तो मुझे नहीं लगता इसे अच्छे ऑप्शंस भी हैं अवेलेबल। अगर आप मेहनत करना चाह रहे हैं और अपने लिए जानना चाह रहे हैं तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म भी आपको मिल जाएगा, जिसको फिल करके जानकारी आप अपनी प्रोफाइल पर बेस्ट क्या है जान सकते हैं, है ना। सो अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ हम मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.